मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के पेशेंट्स में स्टेम सेल थेरेपी कैसे मदद करेगी?
तो सबसे पहले हमको समझना है कि मस्कुलर डिस्ट्रोफी में होता क्या है। मस्कुलर डिस्ट्रोफी में हमारे जो मसल्स हैं उसमें एक प्रोटीन बन नहीं पाती, जिसकी वजह से मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं। तो हमको दिखता है कि मसल्स हैं पर एक्चुअली उनमें ताकत नहीं होती। तो जो मसल्स काम करते हैं, चाहे वो चलने का हो या चाहे हाथ यूज़ करने का हो, ये धीरे धीरे करके इफ़ेक्ट हो जाता है क्योंकि मसल कमज़ोर हो जाते हैं। ये मोस्ट ये मोस्टली एक जेनेटिक डिजीज़ है, यानी कि ये हमको जन्म से होती है। अब तक इसका कोई इलाज नहीं था, इसलिए ना कोई गोली थी, ना कोई दवाई था, ना ही कोई ऑपरेशन था। आप इतने सारे डॉक्टरों के पास गए हो गए, सबने आपको क्या बोला कि भाई मस्कुलर डिस्ट्रोफी का कोई इलाज नहीं है, आप सिर्फ physiotherapy कीजिए, एक्सरसाइजेस कीजिए। पर अभी एक इलाज आया है, इस इलाज का नाम है स्टेम सेल थेरेपी। तो स्टेम सेल से हमने देखा है कि हम जब स्टेम सेल्स पेशेंट के अंदर डालते हैं तो इनकी जो बीमारी है, जो कि नॉर्मली प्रोग्रेसिव है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी एक ऐसी बीमारी है जो धीरे धीरे करके सारे मसल्स को कमज़ोर करती रहती है। पहले चलना इफ़ेक्ट होता है, फिर धीरे धीरे लोग खड़े नहीं हो सकते, व्हील चेयर पे आ जाते हैं और फाइनली बेड पे आ जाते हैं। तो प्रोग्रेसिव है ये। स्टेम सेल थेरेपी से जो प्रोग्रेशन, जो डिटीरियोरेशन है वो रुक जाता है और उसके बाद हल्के हल्के इम्प्रूवमेंट आने लग जाते हैं।
स्टेम सेल क्या है और वो कैसे काम करते हैं?
स्टेम सेल ऐसे सेल होते हैं जो बॉडी में जहाँ भी डैमेज हो उनको रिपेयर करते हैं, चाहे मसल हो, चाहे ब्रेन हो, चाहे स्पाइनल कॉर्ड हो, बॉडी का जहाँ भी हिस्सा जहाँ डैमेज हो उस डैमेज को ये रिपेयर करते हैं। स्टेम सेल अलग अलग टाइप के होते हैं। कुछ स्टेम सेल होते हैं जिनको हम बोलते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स, जो कि अबॉर्टेड फीटस में से निकाले जाते हैं, हम वो यूज़ नहीं करते। दूसरे होते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड, जो मदर और बच्चे के बीच में नाड़ी होती है उसमें से निकाले जाते हैं, हम ये भी यूज़ नहीं करते। तीसरे टाइप के स्टेम सेल्स होते हैं adult stem cells. Adult stem cells वो होते हैं जो हमारी बॉडी में ही होते हैं। स्टेम सेल थेरेपी ट्रीटमेंट होता कैसे है? हम क्या करते हैं, हम जो हड्डी है, हमारी जो हिप बोन है, उस हड्डी के अंदर एक सुई डालते हैं और हड्डी के अंदर जो लिक्विड है वो बाहर निकालते हैं। इस लिक्विड का नाम है बोन मैरो। बोन मैरो क्या होता है? हड्डी के अंदर का लिक्विड। हम ये हड्डी के अंदर का लिक्विड क्यों निकालते हैं? क्योंकि बोन मैरो के अंदर करोड़ों स्टेम सेल होते हैं। तो आप पूछोगे ये स्टेम सेल यहाँ क्या कर रहे हैं? ये स्टेम सेल हड्डी के अंदर नया खून बनाते हैं और क्योंकि हड्डी के अंदर हमारा खून बनता है, हड्डी हमारी खून की फैक्ट्री है, इसलिए नए खून बनाने के लिए बॉडी को स्टेम सेल लगते हैं।
तो यहाँ करोड़ों स्टेम सेल हैं। हम यदि थोड़ा सा बोन मैरो निकालें तो उसमें कोई नुकसान नहीं है, कोई रिस्क नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि कुछ ही दिनों में ये वापस फिर भर जाता है। तो एक बार हम इस बोन मैरो में से बोन मैरो निकालते हैं पेशेंट में से, इसको 20 मिनट लगते हैं। 20 मिनट जो पेशेंट है वो ऑपरेशन थिएटर में रहता है, जो हिस्सा है हम उसको सुन कर देते हैं। पेशेंट को कोई तकलीफ़ नहीं होती, उनको पता ही नहीं चलता कि हमने ये निकाला है। 20 मिनट बाद हम पेशेंट को वापस रूम में भेज देते हैं और फिर तीन से चार घंटे में हम जो बोन मैरो है उसमें से स्टेम सेल अलग करते हैं। एक बार ये स्टेम सेल अलग हो गए और हमारे पास स्टेम सेल्स हाथ में आ गए, फिर हम पेशेंट को रूम से वापस ऑपरेशन थिएटर बुलाते हैं और इस बार जो स्टेम सेल्स हैं हम दो जगह डालते हैं। एक तो रीढ़ की हड्डी में, जो पीठ में हम एक लंबर पंचर करके डालते हैं उसके पीठ के पानी में, जो कि अंदर जाके जो सारी नसें हैं उसको स्ट्रॉन्ग करता है। तो मस्कुलर डिस्ट्रोफी हालांकि एक मसल की बीमारी है, पर हमको नसों को भी स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है। फिर बाकी जो स्टेम सेल हैं हम उनके मसल में, जो हाथ में, पैर में, जो हमने जो एमआरआई स्कैन किया है, हमने जो ईएमजी किया है, उससे हमको समझ आ गई है कि कौन से मसल कमज़ोर हैं। फिर हम उन मसल्स में इंजेक्ट करके स्टेम सेल डाल देते हैं। एक बार ये स्टेम सेल्स उसके अंदर चले गए मसल के अंदर, तो जो मसल में वो नई जान डालते हैं और जो मसल में जो डिट्योरेशन हो रहा है सबसे पहले वो रुक जाता है। इसको तीन से छः महीने लगते हैं और फिर धीरे धीरे करके इम्प्रूवमेंट्स आते हैं।
स्टेम सेल थेरेपी कराने के बाद मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के पेशेंट्स में क्या क्या सुधार आएगा?
ये जो है ये अलग अलग पेशेंट में अलग इम्प्रूवमेंट होता है। तो सबसे पहले तो बीमारी रुक जाती है और एक बार बीमारी रुक गई उसके बाद हल्के हल्के इम्प्रूवमेंट आते हैं। हमने रफली देखा है कि जो इम्प्रूवमेंट है anywhere from twenty percent to eighty percent improvement range रहता है। ये डिपेंड करता है कि हम किस स्टेज में इलाज कर रहे हैं। ऑल्सो डिपेंड करता है कि थेरेपी आप कितनी करो, क्योंकि स्टेम सेल के बाद physiotherapy, occupationaltherapy बहुत ही ज़रूरी है। तो हमने देखा है कि जो पेशेंट दिन में कम से कम तीन घंटा थेरेपी करते हैं उनमें इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा आते हैं। तो जो रिजल्ट्स हैं वो डिपेंड करते हैं स्टेम सेल थेरेपी पे और हम कितनी एक्सरसाइज और physiotherapy ट्रीटमेंट के बाद करें। इसका ये मतलब है कि जो सारे इनके प्रॉब्लम हैं ये धीरे धीरे करके इम्प्रूव होते हैं, पर ये एकदम नहीं होता। इसको तीन से छः महीने लगते हैं और ये एक दो साल तक चलते रहते हैं। इसका प्रूफ जो है वो ये है कि हमारा जो सारा काम है वो साइंटिफिक मेडिकल जर्नल्स में पब्लिश है। तो हमारी मेडिकल कम्युनिटी में कोई चीज़ एस्टेब्लिश तब होती है जब वो मेडिकल जर्नल में पब्लिश हो। तो हमारा जो काम है जो कि इंटरनेशनल वर्ल्ड वाइड जर्नल्स में छपे हुए हैं। जब आर्टिकल इंटरनेशनल जर्नल में छपते हैं तो जो जर्नल वाले होते हैं वो रिजल्ट्स वेरीफाई करते हैं कि हम जो कह रहे हैं वो ऑथेंटिक है और वो साइंटिफिक है। तो जो हमारा पब्लिश्ड वर्क है, this is the proof of our results कि भाई हम जो कर रहे हैं काम वो सही है और जो रिजल्ट्स हम क्लेम कर रहे हैं वो जेन्युइन है।
क्या ये ट्रीटमेंट बहुत पेनफुल होगा?
ये ट्रीटमेंट में बिल्कुल पेन नहीं होती। हम क्या करते हैं, को ऑपरेशन थिएटर में ले जाते हैं, 20 मिनट के अंदर बोन मैरो निकाला जाता है, हम उस हिस्से को सुन कर देते हैं तो उनको बिल्कुल तकलीफ़ नहीं होती और हम उसको सुला देते हैं। फिर हमको वार्ड में ले जाते हैं अपने रूम में, चार घंटे वो अपने रूम में आपके साथ रहेगा।
इस चार घंटे में हम जो स्टेम सेल हैं वो अलग करते हैं। एक बार स्टेम सेल अलग हो गए, फिर हम वापस बुला के अगेन अनदर पंद्रह मिनट में इंजेक्शन से उसको अंदर डाल देते हैं, तो बिल्कुल तकलीफ नहीं होती।
क्या ये थेरेपी में कोई रिस्क या कोई जोखिम है?
Stem Cell Therapy एक बहुत ही सेफ ट्रीटमेंट है। इसकी ब्यूटी ये है कि ये बहुत सेफ है, क्योंकि हम सिर्फ सुई लगा रहे हैं, एक सुई से निकालते हैं और बाकी सुइयों से मसल में और पीठ में डालते हैं। तो एक सुई से क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है? कुछ भी कॉम्प्लिकेशन नहीं हो सकता। तो इसमें रिस्क कोई नहीं है, इसमें ना कोई एक भी कट नहीं है, टाका नहीं है, चीरा नहीं है, एक भी स्टिच नहीं है। तो इसमें कोई ऑपरेशन जैसी कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ सुइयाँ लगती हैं। तो और क्योंकि हम बॉडी के ही सेल्स एक जगह से लेके दूसरी जगह डाल रहे हैं, तो एकदम ये सेफ है, तो इसमें कोई साइड इफेक्ट रिस्क नहीं है। हमने जितने भी पेशेंट किए हैं, अभी मस्कुलर डिस्ट्रोफी के एक हज़ार से ज़्यादा पेशेंट हम ट्रीट कर चुके हैं, जो कि वर्ल्ड में अमंग द लार्जेस्ट है कि ओवर अ थाउजेंड पेशेंट्स। और हमारा एक हंड्रेड परसेंट सेफ्टी ट्रैक रिकॉर्ड है। हमारे किसी भी पेशेंट में ट्रीटमेंट करने के बाद स्टेम सेल की वजह से कोई साइड इफेक्ट, नुकसान, कॉम्प्लिकेशन आज तक नहीं हुआ। तो उसकी हम आपको बिल्कुल अश्योरेंस देते हैं कि ये एक एकदम सेफ ट्रीटमेंट है।
अगर मुझे Stem Cell Therapy कराना है तो अगला स्टेप क्या होगा?
ट्रीटमेंट करने से पहले हम बहुत सारे टेस्ट करते हैं। हम पूरी जो मसल्स हैं उसका एक एमआरआई स्कैन करते हैं, जिसमें हमको समझ आती है कि कौन-कौन से मसल कमज़ोर हो गए हैं और कितने कमज़ोर हो गए हैं। फिर एक, एक और टेस्ट करते हैं जिसको बोला जाता है ईएमजी, जिससे कि हम मसल में नीडल डाल के चेक करते हैं कि कौन से मसल कमज़ोर हो गए हैं। और कुछ ब्लड टेस्ट वगैरह होते हैं जैसे सीपीके वगैरह, जिससे कि हमको बीमारी की समझ आती है। हम आपको बता सकते हैं कि एग्जैक्टली आपकी बीमारी किस स्टेज में है। एक बार ये सारे टेस्ट हो गए, फिर हम आगे जाके Stem Cell Therapy ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
डॉक्टर, हमें हॉस्पिटल में कितने दिन रहना होगा?
पेशेंट को हमारे साथ सात दिन रहना पड़ेगा। उसमें जो पहले दो दिन होते हैं उसमें डिटेल इवैल्यूएशन होती है, टेस्टिंग होते हैं, हम सारे स्कैन करते हैं और स्टडी करते हैं कि डैमेज कितना है। फिर आ, उसके जो तीसरे दिन हम पेशेंट को एक्चुअली स्टेम सेल देते हैं। ये सुबह से दोपहर तक में ख़त्म हो जाता है। और फिर अगले चार दिन हमारे पास बहुत बड़ा एक rehabilitation प्रोग्राम है। हमारी जो physiotherapy है, हमारी occupationaltherapy, हमारे पास एक स्पेशल थेरेपी है जिसको बोला जाता है एक्वाटिक थेरेपी, जो गर्म पानी के अंदर हम पेशेंट्स को चलवाते हैं तो उस, उसमें बहुत फ़र्क पड़ता है। और आपको सिखाते भी हैं कि घर पे कैसे करना है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इन सब थेरेपीज़ की वीडियो रिकॉर्डिंग होती है और ये जो रिकॉर्डिंग है इसकी एक सीडी या पेन ड्राइव हम आपको देते हैं कि आप घर जाके ये थेरेपीज़ घर पे खुद कर सकें। और फिर उनको घर जाके धीरे धीरे एक्सरसाइज थेरेपी वगैरह करनी पड़ती है और जैसे वो थेरेपी करते हैं उनके पैर में ज़्यादा जान आ जाती है।
Stem Cell Therapy के बाद अगला स्टेप क्या होगा?
स्टेम सेल करने के बाद तीन महीने बाद आपको फॉलोअप के लिए हमारे पास आना है, जिसमें हम पूरा डिटेल स्टडी करते हैं कि पेशेंट में क्या क्या इंप्रूवमेंट हुआ। इस वक्त जो है सिर्फ हम एग्जामिन करते हैं, कोई बड़ा टेस्ट नहीं होता। फिर उसके छः महीने बाद हम फिर से बुलाते हैं, इस वक्त हम टेस्ट करते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हमको गाइड करता है कि हमको आगे अगला स्टेप क्या लेना है।
अगर मुझे एडमिशन से रिलेटेड कोई समस्या है तो मुझे किससे संपर्क करना होगा?
इसलिए आपको जस, जैसे अभी ओपीडी में आए तो ओपीडी में हम आपका एक कोऑर्डिनेटर होता है, जैसे ये कोऑर्डिनेटर थे आपके साथ, तो ये कोऑर्डिनेटर आपको सिर्फ अपने कोऑर्डिनेटर को फ़ोन करना है, एक ही फ़ोन करना है। उसके बाद हमारी टीम पूरा टेक ओवर करेगी और आगे धीरे धीरे करके हम सारा आपको आपकी ट्रीटमेंट में आपको सपोर्ट करेंगे, क्या टेस्ट करने हैं, कभी आना है, और पूरा एक हमारा एक सिस्टम होता है। पर मेनली आपको एक फ़ोन करके हमको बताना है कि आपको कब आना है।
अगर मुझे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के बाद कोई समस्या है तो मुझे किसे संपर्क करना होगा?
और जब आप हमारे पास आते हो तो एक हफ़्ता रहोगे तो हम एक केस मैनेजर अपॉइंट करेंगे, तो आपका एक इंचार्ज होगा केस मैनेजर। ये क्या है, केस मैनेजर मेडिकल थेरेपिस्ट होते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट या ऑक्यूपेशनल थेरेपी डॉक्टर। ये आपके अभी लाइफ लॉन्ग साथी रहेंगे। तो ट्रीटमेंट के बाद आपको हर महीने हमारे से फ़ोन आएगा, हम आपको पूछेंगे बच्चा कैसा है, कोई भी तकलीफ़ होगी तो आप कभी भी केस मैनेजर को कांटेक्ट कर सकते हैं। हम हमेशा आपके साथ रहेंगे। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो, तकलीफ़ हो, आप कभी भी हमको कांटेक्ट कर सकते हैं और हम आपको गाइड करेंगे क्या करना है, क्या दवाई देनी है <clears throat> और आगे क्या करना है। हालांकि बाय एंड लार्ज हमने देखा है कि ऐसी कभी ज़रूरत होती नहीं, क्योंकि बहुत कम पेशेंट्स को स्टेम सेल के बाद तकलीफ़ होती है।
ट्रीटमेंट के बाद कितने समय में सुधार देखा जा सकता है मेरे बच्चे में?
जो इम्प्रूवमेंट है वो असली में तीन महीने बाद शुरुआत होती है। तो इमीडिएटली जब ट्रीटमेंट करते हैं आपको शायद हल्के हल्के इम्प्रूवमेंट दिखें, पर जो रियल इम्प्रूवमेंट है वो आते हैं तीन महीने बाद, और तीन महीने और छः महीने के बीच में आपको सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखते हैं।
हम पहले से ही अलग अलग दूसरे उपचार ले रहे हैं तो क्या स्टेम सेल थेरेपी हमें करना ज़रूरी है?
ये बहुत ज़रूरी है, बल्कि ज़्यादा ज़रूरी है। स्टेम सेल के पहले जो हम थेरेपी कर रहे थे सिर्फ पेशेंट के इम्प्रूवमेंट के लिए कर रहे थे। स्टेम सेल के बाद हम पेशेंट के इम्प्रूवमेंट भी कर रहे हैं, पर ऑल्सो थेरेपी करने से जो स्टेम सेल अंदर डाले हैं उनकी एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ जाती है, उनके उनके जो रिजल्ट है, उनका जो कन्वर्जन और रिपेयर है वो ज़्यादा इम्प्रूव होता है। तो स्टेम सेल के बाद rehabilitation बहुत ही ज़रूरी है।
क्या अन्य दवाओं को स्टेम सेल थेरेपी के साथ एक ही समय में लिया जा सकता है?
हम सारी मेडिसिन जो मॉडर्न एलोपैथिक मेडिसिन हैं हम कोई उसमें रोक नहीं डालते, आप सारी मेडिसिन कंटिन्यू रख सकते हो पहले जैसे ही। कुछ दवाइयाँ हम भी ऐड करेंगे और एक बार हमारे पास आओ, हम आपकी पूरी ट्रीटमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, तो हम पूरा आपको गाइड करेंगे क्या क्या मेडिसिन कंटिन्यू रखनी है, क्या क्या बंद करनी है और क्या क्या हमारी ऐड करनी है।
क्या हम न्यूरो rehabilitation के लिए हॉस्पिटल में अपना प्रवास बढ़ा सकते हैं?
हाँ, पॉसिबल है। यदि आप चाहते हैं कि जो सात दिन के बाद एक्स्ट्रा rehabilitation के आपको रहना है तो वो आप रह सकते हैं, उसकी हमारे पास सुविधा है।
Neurogen को क्या विशेष बनाता है?
Neurogen की खासियत ये है कि हमारे जो सारे रिजल्ट्स हैं वो इंटरनेशनल और नेशनल जर्नल्स में पब्लिश्ड हैं। हमारा जो सेफ्टी है, हमारे जो एफिकेसी है, जो रिजल्ट्स हैं, जो हम आपसे बात कर रहे हैं, वो सारे जर्नल, मेडिकल जर्नल में पब्लिश होते हैं। तो ये एक रिजल्ट्स की साइंटिफिक ऑथेंटिसिटी और उसका वैलिडेशन होता है। ये 51 पेपर्स के अलावा हमने 12 बुक्स पब्लिश की हैं। इन बुक्स में भी हमारे जो सारे रिजल्ट्स हैं वो सारे लिखे गए हैं।
कई इंटरनेशनल बुक्स हैं, जैसे कि सेरेब्रल पॉलिसी में एक इंटरनेशनल बुक है जिसमें दुनिया भर के ऑथर्स हैं, उन्होंने भी हमको इनवाइट किया है चैप्टर स्टेम सेल लिखने का। उसी तरह एक मस्कुलर डिस्ट्रोफी बुक में और एक ऑटिज्म बुक में, इंटरनेशनल बुक्स में जो स्टेम सेल थेरेपी के चैप्टर्स हैं वो सारे हमने लिखे हैं। तो जो जब इंटरनेशनल बुक्स लिखी जा रही हैं और जो कि एक सब्जेक्ट पे होती है, जैसे ऑटिज्म पे, मस्कुलर डिस्ट्रोफी, सीपी पे, उसमें अलग अलग चैप्टर्स अलग अलग ट्रीटमेंट के होते हैं। पर जब स्टेम सेल थेरेपी की बात आती है वो सब हमको Neurogen, मतलब पूरी वर्ल्ड में वो Neurogen Brain and Spine Institute को कहते हैं कि आप हमारे लिए चैप्टर्स लिखिए, क्योंकि हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो सारे साइंटिफिक जर्नल्स में पब्लिश हैं। हम Neurogen में जो काम करते हैं उसकी रिकग्निशन हमको कई अवार्ड से मिली है। Uh, 2016 में जो national health care excellence award है वहाँ हमको best stem cell therapy centre of India चुना गया था। ऑल्सो एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल अवार्ड है जो कि ऑक्सफोर्ड से आता है, यूरोप से आता है, उसको कहा जाता है रोज़ ऑफ पैरासेल्सस अवार्ड, जो कि medical standards, medical results, patient feedback और सेफ्टी के ऊपर दिया गया। तो ये बहुत बड़ा एक प्रेस्टिजियस अवार्ड है जो कि 2016 में कान्स फ्रांस कंट्री में दिया गया था और वो Neurogen Brain and Spine Institute को दिया गया। तो एक नेशनल अवार्ड जो कि हमको best stem cell therapy centre चुना गया है और एक इंटरनेशनल अवार्ड जहाँ हमारा क्वालिटी ऑफ हेल्थ स्टैंडर्ड है, ये दो अवार्ड्स कहते हैं कि हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो अभी दुनिया एक्सेप्ट कर रही है। Neurogen Brain and Spine Institute ISO certified है। हमारे पास ISO 9001 2008 सर्टिफिकेशन है। इसके अलावा हमारी जो स्टेम सेल लेबोरेटरी है उसके पास एक GLP यानी कि गुड लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस और GMP यानी कि गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस सर्टिफिकेशंस हैं। तो ये जो है, जो ISO सर्टिफिकेशन, जो GLP और GMP सर्टिफिकेशन, ये एक क्वालिटी स्टैंडर्ड अश्योर करते हैं कि जो यहाँ ट्रीटमेंट हो रहा है, जो हमारी लेबोरेटरी है और जो हमारे ट्रीटमेंट स्टैंडर्ड्स हैं वो एक नेशनल और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के बेस पे है। Neurogen Brain and Spine Institute जो है वो नवी मुंबई सिटी में लोकेटेड है, जो कि मुंबई की एक ट्विन सिटी है, मुंबई से लगी हुई है। सेंट्रल मुंबई से बिल्कुल आधे घंटे के डिस्टेंस में हर चीज़ जो एयरपोर्ट, स्टेशन वगैरह बहुत ही क्लोज है। हमारा जो लोकेशन है वो पाम बीच रोड पे है, जो कि नवी मुंबई की सबसे सुंदर रोड है। हम समुंदर के बिल्कुल बगल में हैं, तो हमारे रूम से समुंदर का बहुत ही सुंदर व्यू लगता है और हमारे बिल्कुल एडजेसेंट एक सुंदर सी लेक है। तो it is a very pleasant surrounding, बहुत ही सुंदर पीसफुल सराउंडिंग है। नवी मुंबई एक बहुत ही सेफ सिटी है, जहाँ it is very comfortable to move around और बहुत सारी फैसिलिटीज़ जो शॉपिंग वगैरह की बिल्कुल आसपास अवेलेबल हैं। और हमारा एक बहुत बड़ा स्टेशन है जो सी वुड्स ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, वो हमारे हॉस्पिटल से बिल्कुल लगा हुआ है। तो बॉम्बे की किसी भी ट्रेन सर्विस से हम सी वुड स्टेशन आ सकते हैं और हमारा हॉस्पिटल बिल्कुल स्टेशन के बगल में है।
तो उसकी जो लोकेशन है वो ऐसी है कि हर जगह से ईजिली एक्सेसिबल है और जो आसपास जो वातावरण है बहुत ही सुंदर है और it is a very safe and secure area. Neurogen का जो स्टाफ है उसमें हमारे जो सबसे सीनियर क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं, मेडिकल डॉक्टर्स, rehabilitation डॉक्टर्स, हमारे कई डॉक्टर वेस्टर्न कंट्रीज़, अमेरिका वगैरह में ट्रेन होके आए हैं। तो हमारा जो मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ है, this is of the best standards internationally. और जो हमारे जो सपोर्टिव स्टाफ है, चाहे वो नर्सेज हो या हाउस कीपिंग हो, हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी बहुत ही केयरिंग, बहुत ही सपोर्टिव और हर तरह से हेल्पफुल है। जब आप Neurogen में आओ तो आपको ऐसा लगेगा नहीं कि आप हॉस्पिटल में हो। जो पूरा वातावरण है वो घर जैसा है। आप एक बार हमारे पास आओ तो आप पेशेंट नहीं होते, आप हमारे घर में एक गेस्ट हो जाते हो और हम आपको उसी तरह देखते हैं जिस तरह हम अपने घर के गेस्ट में देखें। हर एक छोटी चीज़ का अटेंशन दिया जाता है, चाहे आपका खाना हो या जो स्पेशल नीड्स हो, जो रिक्वायरमेंट्स हो, आप जो बोलेंगे वो आपको आपके लिए किया जाएगा। आपकी जो हर क्वेश्चन है, हर डिफ़िकल्टी, उसका आपको इमीडिएट अटेंशन मिलेगा। और अब आ, हम आपसे फीडबैक भी लेते हैं, हमेशा हर पेशेंट से फीडबैक लेते हैं भाई हम किस तरह अपने आप को इम्प्रूव कर सकें। हम ये चाहते हैं कि जब आप सात दिन हमारे पास रहो, ये आपके लिए एक बहुत ही आ, अच्छा एक्सपीरियंस हो, जिसमें आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, तकलीफ़ें हैं, हम उनको भी ठीक कर सकें और आपको फ्यूचर में होप दे सकें कि आगे जाके आप में और अच्छे इम्प्रूवमेंट आएंगे और आप एक इंडिपेंडेंट और गुड क्वालिटी लाइफ जी सकेंगे।